Hello friends, welcome back to lovelykirasoiswadishtvyanjan। तो फ्रेंड, आज मैं लेके आई हूँ मुंबई का फेमस बटाटा वड़ा की रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए देखते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। तो इधर मैंने फ्रेंड आलू ले लिया, तो चार आलू मैंने बॉईल करके लिया था और इसका छिलका रिमूव कर दिया। उसके बाद इसको मैंने बारीक मैश कर लिया है। तो बिल्कुल बारीक आपको मैश करना है इसको। और इधर मैंने ले ली हरी मिर्ची, तो चलिए इसको दरदरा कूट लेते हैं। तो हरी मिर्ची और अदरक लहसुन तो दरदरा कूटेंगे इसको। और इधर मैंने पैन रख लिया था गैस पे, उसको डाल दिया दो चम्मच सरसों का तेल। और तेल डालने के बाद इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच सरसों राई। उसके बाद जाएगा आधा चम्मच इसमें जीरा। जीरे के बाद ले लेते हैं हम आधा चम्मच सौंफ। तो सौंफ आप खड़ी ना डालें तो इसकी जगह आप पाउडर भी ले सकते हैं। तो अब इनको कुछ सेकंड के लिए हम भून लेते हैं। जब इसमें खुशबू आने लगेगी तो आगे का प्रोसेस करेंगे। अब डाल देते हैं इसमें एक प्याज। तो एक प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया था, उस प्याज को मैंने डाल के और इसको मीडियम फ्लेम पर हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो इसके बाद ले लेते हैं इसमें कुछ मैंने करी पत्ते को काट के ले लिया था, उसको डाल दिया। और डाल देते हैं थोड़ी सी हम इसमें हींग। तो ये दोनों चीज़ें डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। तो अब चलिए इसको हम डाल के मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा सा भून लेते हैं। तो ये कुछ तो भुन गया, अभी पूरा नहीं भुना है। तो इसमें डाल देते हैं जो मैंने दरदरा सा पेस्ट बनाया था उसको डाल के, और इसको भी डाल के हम अच्छे से फ्रेंड भूनेंगे, ताकि इसका बस इतना ही भूनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। प्याज तो हमारा थोड़ा सा गोल्डन हो गया, प्याज हमको ज़्यादा नहीं भूनना है। तो ये मसाले हमारे तैयार हो गए। अब डाल देते हैं इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। तो अब तीनों चीज़ों को अच्छे से चारों चीज़ों को मिला करके और इस मसाले को हम भून लेंगे। तो फ्रेंड गैस का फ्लेम हमको बिल्कुल लो रखना है कि मसाले हमारे जल नहीं जाएं। तो बस कुछ सेकंड के लिए इसको भूनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अब चलते हैं आलू की तरफ। तो अब ये मसाला जो मैंने बनाया अब आलू पे हम डाल देते हैं। तो आलू को आपको फ्राई नहीं करना है, बस इसी तरह से मसाला बना के आपको इसमें डाल देना है। तो ये मसाला डालने के बाद अब इसमें डाल देते हैं हरा धनिया। हरे धनिया के बाद डाल देते हैं भुने हुए जीरे का पाउडर, तो इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। और अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो काफ़ी अच्छे से इसको मिक्स करना है, सब मसाला एक जैसा हो जाए। तो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो गया। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। इधर मैंने बेसन ले लिया है एक कप, और इस बेसन का हम घोल बनाएंगे। तो चुटकी भर मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। और अब पानी से डाल डाल के हम अच्छे से घोल इसका बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप एक साथ पानी नहीं डालें, आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालें। तो हम भी थोड़ा थोड़ा सा पानी करते हुए इसमें अच्छे से इसका बढ़िया सा परफेक्ट घोल बना करके तैयार करना है हमको। तो इस तरह से इसको एक ही डायरेक्शन में फेंटते जाएंगे और ये घोल हमारा बन करके रेडी हो जाएगा। तो थोड़ा सा हमको ये थिक लग रहा है, थोड़ा सा पानी और हम इसमें डालेंगे।
तो बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार करना, ना ही थिक होना चाहिए और ना ही पतला होना चाहिए। तो देखिए अब ये बैटर हमारा परफेक्ट बनकर लगभग तैयार हो गया है। तो बस आप इसको फेंटने पे अच्छा ध्यान दीजिएगा, आप इसको अच्छे से फेंटना है हमको। तो ये बैटर हमारा बनकर तैयार है। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में, बनाते हैं एक मज़ेदार chutney. तो chutney बनाने के लिए मैंने लिया है पुदीना। तो जितना मैंने पुदीना लिया है उसी जस्ट डबल हम धनिया लेंगे। और धनिया लेने के बाद इसमें डाल देते हैं दो टुकड़े अदरक के, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की, चार से पाँच हरी मिर्ची, तो तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। कुछ करी पत्ते मैंने लिए हैं वो भी डाल दिए हैं। उसके बाद दो चम्मच जाएगा मूंगफली का दाना, स्वाद के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधा चम्मच काला नमक और थोड़ी सी शक्कर डाल देते हैं, इससे ग्रीन कलर आता है chutney में। अब जाएगा दो चम्मच इसमें दही और दही डालने के बाद इसमें डाल देते हैं हम आधा लेमन जूस। तो थोड़ी सी chutney में खटास भी ज़रूरी होती है। तो इसमें यहाँ पे हम टमाटर नहीं डाल रहे हैं, मैंने दही डाला, दही हमारा ज़्यादा खट्टा नहीं है इसलिए मैंने लेमन जूस डाला। दो चम्मच डाल देते हैं इसमें पानी और इस chutney को बना करके हम तैयार कर लेते हैं। तो ये फ्रेंड हमारी chutney बन करके तैयार हो गई है। तो देखिए कलर कितना प्यारा है, बिल्कुल ग्रीन कलर आया chutney का। और इसको हम साइड में रखते हैं। तो यो बैटर मैंने आलू का बना के, सॉरी मसाला आलू बना के रखा था, उसको चलिए हम गोले बना लेते हैं इसके। तो ये बैटर भी ठंडा हो गया और अब प्रोसेस इसी की बारी है। तो चलिए अब इसको हम बना लेते हैं। इस तरह से गोले बना करके हम रखेंगे। तो नॉर्मल साइज़ के ही बनाने हैं आपको, बहुत बड़े भी नहीं अच्छे लगते हैं, छोटे भी नहीं। तो लेकिन आप अपने हिसाब से बनाएं जिस तरह से आपको पसंद हो। तो इसी तरह से हम सारे गोले बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए सभी ये तैयार हो गए हैं। तो मैंने मीडियम साइज़ ही रखा है इसका। तो चलिए अब इसको साइड में रखते हैं। इधर मैंने बेसन ले लिया है। तो तेल मैंने गर्म होने रख दिया था, एक चम्मच इसमें तेल डाल दिया है। तो गरम तेल डालने से बैटर में तो हमारे जो भी पकौड़ी या बड़ा जो भी हम बनाते हैं थोड़ा सा क्रिस्पी बनता है। तो इसको डाल के मैंने मिला दिया। अब एक एक हम गोली लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा और गोल आकार दे देते हैं और इसको बेसन में डाल देते हैं। बेसन में डालने के बाद आप हाथ ना भी गंदे करें तो कोई ज़रूरी नहीं कि आपको हाथ से बनाना। इस तरह से आप चम्मच से बैटर डाल के और एक एक बड़े को आप तेल में छोड़ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, तेल हमारा गर्म हो गया और इधर तेल में एक एक बड़ा हम डाल देते हैं। तो मैंने ये कांटी वाली चम्मच ली है, उसी से हम एक एक बड़ा इसमें डालेंगे। तो तेल थोड़ा सा अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो इसी तरह से हम बड़े को बनाएंगे। तो उलट पलट के इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छे से फ्राई होने लगा है। और अब ले लेते हैं हम झारा। तो चलिए अब इसको झारे में हम निकाल लेते हैं ताकि जितना एक्स्ट्रा ऑयल हो सभी हमारी कढ़ाई में चला जाए।
तो इसी तरह से हम सभी बड़े फ्रेंड निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने निकाल लिया, कुछ सेकंड के लिए इस तरह से छोड़ देंगे ताकि तेल जितना भी एक्स्ट्रा है सभी चला जाए। और इसको हम निकाल के किनारे कर लिया और दूसरा बैच भी हम इसी तरह से अपना फ्राई कर लेंगे। तो देखिए दूसरा बैच भी हमारा फ्राई हो गया है, तो अब इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। तो देखिए इधर सभी बड़े हमारे बन करके फ्रेंड तैयार हो गए हैं। तो जो भी चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बगल में छोटा सा बेल आइकन है और उसको भी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। तो इसको मैंने green chatni और टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। तो फ्रेंड आप इंजॉय करें और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तो बाय बाय फ्रेंड।